Today's topic of discussion is phentolamine. What is phentolamine? It's nothing but it's an irreversible non-selective alpha blocker. Means कि ये NON SELECTIVE है, मतलब दोनों जो alpha 1 और alpha 2, अ, जो एड्रेनर्जिक रिसेप्टर्स है इनको ब्लॉक करता है। बोथ alpha 1 को भी ब्लॉक करता है और alpha 2 रिसेप्टर को भी ब्लॉक करता है, इसलिए हम इसको NON SELECTIVE ALPHA BLOCKER बोलते हैं। एंड ये इरिवर्सिबल है, मीन्स ये कुछ टाइम तक के लिए एक्शन करता है, फिर जो उस रिसेप्टर का फंक्शन होता है वो अगेन वैसा ही होता है, मतलब इसका जो एक्शन है वो रिवर्स हो सकता है PHENTOLAMINE का। इसका एक्शन रैपिड होता है और फिर वैसे एक्शन रिवर्स होता है, इसलिए रिवर्सिबल। NON SELECTIVE मतलब अल्फ़ा और alpha 1 alpha 2 जो कैटेगरी ऑफ रिसेप्टर्स है अल्फ़ा में से उन सबको इफ़ेक्ट करता है, कभी पर्टिकुलर एक पे नहीं करता है। अगर हम बात करेंगे नेचर वाइज ये इमिडाजोलिन है। PHENTOLAMINE, PHENTOLAMINE is an imidazoline derivative, ये इमिडाजोलिन derivative है एंड ये कॉम्पिटिटिवली ब्लॉक करता है effects of noradrenaline at both alpha 1 and alpha 2 adrenergic receptors. जो एड्रेनर्जिक रिसेप्टर्स है जहाँ पे भी alpha 1 वेसल्स में पाए जाएंगे, स्मूथ जो मसल्स होते हैं वेसल्स के, वहाँ पे जो alpha 1 पाए जाते हैं या alpha 2 जो प्री साइनेप्सिस पे पाया जाता है, वहाँ पे जो इफ़ेक्ट्स ऑफ एड्रेनालिन है उसको अपोज करता है PHENTOLAMINE, ठीक है। और हम मैंने कहा कि ये वेसल्स पे alpha 1 चूँकि पता है स्मूथ मसल्स और वेसल्स में होता है, वेन्स में होता है, तो वीनो डायलिटेशन ये करता है ज़्यादा as compare to arterio dilatation. Arteriolar dilatation भी करता है लेकिन ज़्यादातर ये वीनो डायलिटेशन करता है PHENTOLAMINE, जो कि रिवर्सिबल, जिसके एक्शंस रिवर्स हो सकते हैं, NON SELECTIVE alpha 1 और alpha 2 receptors पे एक्ट करके उनको ब्लॉक करता है। नेचर वाइज ये क्या है, इमिडाजोलिन है, ये कॉम्पिटिटिवली ब्लॉक करता है एड्रेना और एड्रेनालिन के इफ़ेक्ट्स, चाहे वो alpha 1 की जगहों पे जो इफ़ेक्ट होता है वो भी ब्लॉक करता है और alpha 2 रिसेप्टर जहाँ पे एक्शन करते हैं एड्रेनालिन उन पे उनको भी अपोज करता है। इसमें वीनो डायलिटेशन देखी गई है ज़्यादा एज़ कंपेयर टू आर्टीरियोलो डायलिटेशन। अब हम यूज़ कैसे करेंगे इसका, इसको हम लोग आईवी यूज़ करते हैं PHENTOLAMINE का। प्रोबेबली 5 एम जी का इंजेक्शन होता है, आईवी हम यूज़ करते हैं फॉलोइंग कंडीशंस में।
चूँकि ये वीनो डायलिटेशन करता है तो जो भी हाइपरटेंसिव एपिसोड्स होते हैं, जब pheochromocytoma जो ट्यूमर होता है एड्रिनल मेड्यूला का, जिसकी वजह से कैटेकोलामाइंस जो है वो बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से हाइपरटेंशन हेडेक होता है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए अगर हम ऑपरेट करेंगे उस चीज़ को, pheochromocytoma को, तो ड्यूरिंग सर्जरी हम लोग इंजेक्टेबल यूज़ कर सकते हैं phentolamine का। Phentolamine का इंजेक्शन हम लोग pheochromocytoma को अगर ऑपरेट करने के दौरान हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं इसको। दूसरा है टू कंट्रोल, फिर से हाइपरटेंशन को कंट्रोल करना करता है। ये जो रेड मार्क मैंने लिखा रेड से, that means एक कुछ डेंजर को कंट्रोल करता है, मीन हाइपरटेंशन क्राइसिस जो है, hypertensive क्राइसिस को कंट्रोल करने के लिए, जो कि hypertensive क्राइसिस हो गई है ड्यू टू clonidine withdrawal. अब पेशेंट ने clonidine खाता था पेशेंट, लेकिन उसने छोड़ दिया है ये खाना, clonidine withdrawal. Clonidine क्या था? एक ये अल्फा एंटागोनिस्ट है, ये भी अल्फा एंटागोनिस्ट है, लेकिन ये सेंट्रली एक्ट करता है हमारे पोस्टीरियर हाइपोथैलेमस और मेडुला में, जिसकी वजह से जब ये सेंट्रली अल्फा रिसेप्टर्स को ब्लॉक करता है तो वहाँ पे जो सिंपैथेटिक आउटफ्लो है सीएनएस का वो डिक्रीज होएगा, क्योंकि उसने ब्लॉक किया ना clonidine ने। तो क्लिनिकली क्या होता है, जिसकी वजह से बीपी डिक्रीज होता है। अब पेशेंट ने खाना छोड़ दिया तो सेंट्रली जो एंटागोनिस्ट इफेक्ट है clonidine का वो नहीं होगा, तो बीपी बढ़ जाएगा। उसको कंट्रोल करने के लिए phentolamine इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। phentolamine clonidine withdrawal में भी यूज़ कर सकते हैं, याद रखिए। दूसरा है टू कंट्रोल अगेन हाइपरटेंशन को कंट्रोल करने के लिए phentolamine है due to crisis, due to cheese reaction. अब चीज़ रिएक्शन क्या है? सबसे पहले मैं आपको बताऊं, हमारी बॉडी में मोनोअमाइंस है। मोनोअमाइंस यानी कैटेकोलामाइंस को मोनोअमाइंस भी बोलते हैं, पिछले लेक्चर्स में बताया था मैंने। जैसे नॉर एड्रेनालिन है, एड्रेनालिन है और डोपामीन है। इन मोनोअमाइंस को जो है इनको रिमूव करने के लिए बॉडी में एक एंजाइम होता है जिसको हम मोनोअमाइन ऑक्सीडेज बोलते हैं। इनका रिमूवल करने के लिए, अगर ये रिमूव नहीं हो जाएंगे तो बीपी बढ़ जाएगा। इनके रिमूवल के लिए एक एंजाइम होता है जिसको हम मोनो अमाइनो ऑक्सीडेज बोलते हैं, ये इनको रिमूव करता है ये एंजाइम, ठीक है। अगर ये एंजाइम जो है इनको रिमूव नहीं करेगा तो बीपी डिक्रीज नहीं इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि ये रिमूव नहीं होंगे, इनकी वजह से बीपी शूट हो जाएगा।
तो अगर ये इनहिबिट हो जाए, जो होता है चीज़ रिएक्शन में, हम जब चीज़ लेते हैं या वो सबस्टेंसेस जैसे पिकल्स लेंगे तो उनमें क्या होता है, वो उनमें टा, ये टायरामाइन फूड्स लेने से इनमें मानो अमाइनो ऑक्सीडेस इनहिबिटर होता है इस चीज़ में, या जो भी पिकल्स है, टायरामाइन derivative फूड्स है, उनमें मानो अमाइनो ऑक्सीडेस इनहिबिटर होता है। अब जो है ये मानो अमाइनो ऑक्सीडेज जो है एंजाइम, ये तो इनहिबिट होएगा इस एंजाइम से, ये अपना काम नहीं करेगा। इसका काम था मानो अमाइनस को रिमूव करना, ये नहीं कर सकेगा। मोनो अमाइनस रिमूव नहीं होंगे तो डोपामीन, नॉर एड्रेनालिन, एड्रेनालिन के इफ़ेक्ट्स बढ़ जाएंगे, यानी हाइपरटेंशन हो जाएगा। वही कहता है अगर ऐसी कंडीशन हो कि चीज़ रिएक्शन की वजह से जो है बीपी बढ़ गया तो उसमें भी हम PHENTOLAMINE का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये थे यूजेस। Thank you.